नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त अदीब सिद्दीकी हाजिर हूँ आपके सबके पसंदीदा प्रोग्राम खास मेहमान में। या खुदा इतनी सारी तेरी नवाजिशें किन किन का शुक्रिया अदा करूँ, तेरी रहमत झमाझम बरस रही, मैं चुपचाप खड़ा बस भीग रहा। आज हमारे साथ हैं सैयद फखरुद्दीन अशरफ फ़कर मियाँ सज्जादा नशीन मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह kichaucha, all India Muslim personal law board के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो खास मेहमान में।
जी जी।
सर पहला सवाल मेरा ये है, kichaucha शरीफ जो विश्व प्रसिद्ध dargah है उसके आप सज्जादा नशीन हैं, तो kichaucha शरीफ dargah के बारे में अगर आप विस्तार से कुछ बताना चाहें।
ये हज़रत मखदूम समनानी रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना है, जो हिंदुस्तान ही नहीं सारी दुनिया में इस आस्ताने का एक मुकाम है। मखदूम समनानी रहमतुल्लाह अलैह जब से ये हिंदुस्तान आए तभी से आपने तसव्वुफ़, मोहब्बत और मेल जोल की तालीम देना शुरू किया और आखिरी में यहीं पर उनका इंतकाल हुआ। और तभी से मैं मैं समझ रहा हूँ कि छः सौ छः सौ साल से कुछ ऊपर हो रहा है कि आज उनका विसाल हुए, लेकिन उनका फैज़ान आज भी जारी व सारी है। लाखों की तादाद में हिंदुस्तान और बैरून हिंदुस्तान से लोग आते रहते हैं।
सर मुहर्रम की किस तारीख से उर्स पाक की शुरुआत होती है और ये उर्स कितने दिनों तक चलता है?
वैसे उर्स के माने होता है जिस दिन बुज़ुर्ग इंतकाल करता है उसको उर्स कहते हैं। यूँ तो उर्स एक अट्ठाईस ही को है, क्योंकि अट्ठाईस को मखदूम समनानी ने विसाल किया है, उर्स की एक ही तारीख़ है। लेकिन हमारे यहाँ हुज़ूर मखदूम समनानी के आस्ताने में उर्स जो है वो चौबीस ही से शुरू हो जाता है और तीस मुहर्रम उल हराम तक रहता है।
सर उर्स मनाने के पीछे यही एक वजह है कि उस दिन उनका इंतकाल होता है।
हाँ,
जी सर, corona महामारी के चलते इस बार उर्स पाक में क्या फेरबदल किए जा रहे हैं?
अब अभी तो हमसे, हम लोगों से और प्रशासन से हो सकता है कल एक मीटिंग हो। मीटिंग होने के बाद ये तय किया जाएगा कि corona महामारी से को देखते हुए किस तरह उर्स का इंतज़ाम किया जाए।
सर उर्स के समय जब kichaucha पूरी तरीके से भरा होता है, भीड़ बहुत ही है बहुत ज़्यादा, तो आप लोग की तरफ से क्या व्यवस्था की जाती है उसमें?
हमारी तो हम लोगों की तरफ से हम लोगों का इंतज़ाम तो प्रशासन करता है, हम लोगों का इंतज़ाम इतना ही रहता है जो कैंपस में लोग आते हैं उनको, इनमें किसी तरह की कोई ऐसी बात ना पैदा हो जिससे आए हुए ज़ायरीनों को दुश्वारी हो, वही हमारी ज़िम्मेदारी होती है। बकिया प्रशासन देखता है, पानी, की व्यवस्था वगैरह भी हम लोग करते हैं, लेकिन ख़ास तौर से जो प्रशासन है वो ज़िम्मेदार होता है।
मतलब प्रशासन पूरी तरीके से सहयोग करता है।
लेकिन क, हाँ, कम सहयोग करता है, लेकिन अंदर जो है रूहाबाद कैंपस की ज़िम्मेदारी सज्जादगान की होती है, वो लोग करते हैं।
सर, kichaucha शरीफ dargah के पास नीर भी है, ऐसी क्या खासियत है उसमें कि गैर मुल्क से भी लोग उस पानी को पीने आते हैं?
मैं उसके बारे में बता दूं, हज़रत मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने फरमाया है कि नीर शरीफ का पानी तिरियाक है, यानी जो उस पानी को पिएगा बीमार होगा उससे शफा होगी, आसिब ज़दा होगा तो उसे नजात मिलेगी, या और किसी भी मर्ज़ में होगा तो उसे शफा मिलेगी। ये नीर शरीफ की खासियत है कि उसका पानी जो है वो तिरियाक है।
सर, आखिरी में आप अपनी तरफ से हमारे व्यूवर्स को और अपने चाहने वालों को अगर कोई मैसेज देना चाहें तो।
मुझे शुक्रिया है कि आप मेरे यहाँ आए। मैं अपने मेहमान का इस्तकबाल करता हूँ और तमाम लोगों को के लिए दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला जो है उन लोगों को इस corona से महफूज फरमाए और और उन्हें रिज़्क़ में वसात दराज़ उम्र दारैन अता फरमाए।
तो ये थे हमारे साथ सज्जादा नशीन kichaucha शरीफ fakar miya। बहुत शुक्रिया सर आपके महत्वपूर्ण समय के लिए। स्टे होम स्टे सेफ इस corona काल में इसी उम्मीद के साथ आप सबसे विदा लेना चाहूँगा कि फिर मुस्कुराएगा इंडिया, जीत जाएगा इंडिया। धन्यवाद।